हेलो एवरीवन, क्या आपको पता है कि इंडिया की फर्स्ट प्लांट सिटी कौन सी है? तो वो है चंडीगढ़। और वो लोकेटेड कौन से स्टेट में है? तो वो लोकेटेड है पंजाब में। तो ये तो हो गई जनरल नॉलेज की बात। अब जल्दी से पंजाब के सिविल जज का सिलेबस भी डिस्कस कर लेते हैं। So hello everyone, my name is Pooja Pandey and I would like to welcome you all on behalf of ALEC. आज मैं फिर से आई हूँ हमारी सिलेबस एक्सप्लेनर सीरीज के साथ और जो स्टेट में टेकअप करने जा रही हूँ वो है Punjab. So let's get started. सबसे पहले हम बात करते हैं स्टेजेस ऑफ एग्जामिनेशन की। जैसे हर एग्जाम के तीन स्टेजेस होते हैं सिविल जज के, यहाँ पे भी तीन राउंड्स होंगे। पहला राउंड होगा प्रिलिमिनरी एग्जाम का, सेकेंड राउंड होगा मेंस एग्जामिनेशन का और फाइनल राउंड होगा इंटरव्यू। अब इन राउंड्स को one by one in detail discuss करते हैं। सबसे पहले आते हैं Prelims पे। इसे मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, जैसे मैं यूजुअली अपने हर वीडियो में करती हूँ। एक है पैटर्न और दूसरा है सिलेबस। अब पहले पैटर्न देख लेते हैं। यहाँ का जो एग्जाम है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा Prelims का, उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे 125 और टोटल मार्क्स होंगे 500। लेकिन यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है तो प्लीज आप गेस वर्क ना करें, अदरवाइज आप मेरिट से बाहर हो सकते हैं। टाइम ड्यूरेशन मिलेगा आपको दो घंटे का और अगर आपको मेंस लिखना है तो मिनिमम आपको इतने मार्क्स स्कोर करने होंगे। If you belong to general category तो आपको 150 मार्क्स स्कोर करने होंगे and if you are from reserve category तो आपको मिनिमम 100 मार्क्स स्कोर करने होंगे। अब यहाँ का सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस को इन्होंने इस तरीके से डिवाइड किया है। क्वेश्चन आएंगे Prelims में लॉ से और लॉ का सिलेबस सेम है मेंस एग्जामिनेशन का, तो मैं इसे मेंस एग्जामिनेशन की पीपीटी में डिस्कस करूंगी। उसके अलावा आएंगे current events of national and international importance, Indian legal और कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री से क्वेश्चंस होंगे, गवर्नेंस से क्वेश्चंस होंगे, एनालिटिकल स्किल्स और एप्टीट्यूड को टेस्ट करने वाले क्वेश्चंस भी होंगे, तो आप इस अकॉर्डिंग प्रिपेयर करके जाएं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट राउंड की तरफ जो कि है मेंस एग्जामिनेशन का। अगेन इसे मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, पैटर्न और सिलेबस। पहले पैटर्न देख लेते हैं। जो यहाँ का मेंस एग्जामिनेशन होगा वो डिस्क्रिप्टिव नेचर का होगा। इन टोटल पांच पेपर होंगे। हर पेपर लिखने के लिए आपको तीन घंटे का टाइम मिलेगा। पांचों पेपर के मार्क्स मिला के इन टोटल मार्क्स होंगे 950 और मीडियम पेपर्स लिखने का होगा English other than language paper, क्योंकि लैंग्वेज पेपर तो हम लैंग्वेज में लिखते हैं। अब देखते हैं पेपर इन्होंने कैसे डिवाइड किए हैं। सबसे पहले होगा सिविल लॉ वन का पेपर, फिर सिविल लॉ टू, फिर क्रिमिनल लॉ, फिर इंग्लिश और लैंग्वेज। अब इन पेपर के सिलेबस को भी one by one in detail discuss कर लेते हैं। सबसे पहले आते हैं सिविल लॉ वन पे। ये 200 मार्क्स का होगा और इसे लिखने के लिए आपको तीन घंटे का टाइम मिलेगा। इसका सिलेबस इस तरीके से है। इसमें क्वेश्चंस आएंगे सीपीसी से, Punjab courts act, Indian contract act, sales of goods act, partnership, specific relief act, PPA, Indian evidence act और east Punjab urban rent registration act. ये यहाँ का लोकल लॉ है, आपको ये भी पढ़ के जाना पड़ेगा। अब चलते हैं अपने दूसरे पेपर की तरफ जो कि है सिविल लॉ टू का पेपर। इसे लिखने के लिए आपको तीन घंटे मिलेंगे और इसके मार्क्स होंगे 200। इसका सिलेबस पेपर वन से कंपैरेटिवली छोटा है। इसमें क्वेश्चंस मिलेंगे आपको Hindu law, Muslim law, family law से, customary law, law of registration और लॉ ऑफ लिमिटेशन से।
अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पेपर की तरफ, जो कि है पेपर थ्री, क्रिमिनल लॉ का पेपर। इसे लिखने के लिए अगेन आपको तीन घंटे का टाइम मिलेगा और इसके मार्क्स है टू हंड्रेड। इसमें क्वेश्चंस आएंगे आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस से। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पेपर की तरफ, जो कि है लैंग्वेज का पेपर। अगेन ये टू हंड्रेड मार्क्स का होगा और इसे लिखने के लिए आपको तीन घंटे का टाइम मिलेगा। इसमें आपको क्वेश्चंस मिलेंगे एसे राइटिंग से related, grammar, words, phrases, comprehension, idioms, fill in the blanks, error correction, किसी भी टाइप के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो आप टेंथ लेवल तक की ग्रामर को अच्छे से प्रिपेयर करके जाइए इस पेपर को लिखने के लिए। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पेपर की तरफ, जो कि फाइनल पेपर है और वो है लैंग्वेज का पेपर। यहाँ के लैंग्वेज के पेपर में आपको पंजाबी लिखनी होगी गुरुमुखी स्क्रिप्ट में, क्योंकि ये Punjab Judiciary का एग्जाम है इसलिए वहाँ की स्पेसिफिक लैंग्वेज पूछते हैं। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि आपको टेंथ लेवल में पंजाबी पढ़ी हुई होनी चाहिए, तभी आप एग्जाम को देने के लिए एलिजिबल हो। यहाँ के मार्क्स हैं वन फिफ्टी और टाइम ड्यूरेशन अगेन है तीन घंटे का। ये हो गए मेंस के सिलेबस की बात। अब चलते हैं फाइनल राउंड पे, जो कि है Interview का राउंड। यहाँ का Interview अगेन जैसे हर स्टेट का Interview होता है उसी तरीके से होगा। आपको टेस्ट किया जाएगा जनरल आउटलुक, सोशल आउटलुक पे, आपके एकेडमिक नॉलेज पे, आपकी पर्सनालिटी पे, इन सारी चीज़ों पर आपको टेस्ट करेंगे। और इन्होंने क्राइटेरिया मेंशन किया हुआ है Interview अटेंड करने के लिए। आपको फिफ्टी परसेंट क्वालिफाइंग मार्क्स लाने होंगे in aggregate of every paper अगर आप जनरल कैटेगरी के हो, और अगर आप रिजर्व कैटेगरी के हो तो आपको forty five percent marks score करने होंगे मेंस के एग्रीगेट पेपर में। अदरवाइज आप Interview देने के लिए एलिजिबल ही नहीं हो। साथ ही साथ आपको लैंग्वेज पेपर में भी क्वालिफाई करना होगा और उसके क्वालिफाइंग मार्क्स है मिनिमम थर्टी थ्री परसेंट। तो ये था मेरा पूरा वीडियो पंजाब जुडिशियल सर्विसेज के ऊपर। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और ऐसे ही और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और आप हमसे किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट कर सकते हैं। ये सबके लिंक दिए हुए हैं। Thank you and all the best.